तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं Railway Concession Kya Hai. जी हाँ दोस्तों, जब भी हम ट्रेन में सफ़र करते हैं तो रेलवे हमें कुछ ना कुछ डिस्काउंट देता है, कुछ ना कुछ छूट देता है जो कि हमें नहीं पता होता है। कुछ लोगों को पता होता है जो इसका लाभ ले पाते हैं और कुछ लोगों को नहीं पता होता है जो कि इनका लाभ नहीं ले पाते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो आपको बताएंगे कि रेलवे कौन कौन से कंसेशंस देता है, बच्चों का कितना किराया लगता है और किस उम्र के बच्चों का किराया नहीं लगता है। साथ ही साथ दोस्तों ये बताएंगे कि जो विकलांग होते हैं उनको कितना परसेंट डिस्काउंट मिलता है और जो लोग सीनियर सिटीजन होते हैं उनको कितना परसेंट डिस्काउंट मिलता है। तो दोस्तों वीडियो को एंड तक देखिएगा और चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर दीजिएगा ताकि आपको ऐसे वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है आसिफ और आप देख रहे हैं Ashif azad यूट्यूब चैनल। तो दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि कौन से उम्र के बच्चों का जो टिकट है वो लगता है, आपको लेना ज़रूरी है और कितने साल के बच्चे का टिकट आपको नहीं लेना है। तो सबसे पहले दोस्तों हम बात कर लेते हैं कि जो बच्चा जीरो से पाँच साल के उम्र का होता है उसको आपको टिकट लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि दोस्तों उसके लिए छूट है रेलवे में कि अगर आप उसके साथ जा रहे हैं तो आप उसको ले जा सकते हैं, उसके लिए आपको टिकट लेने की ज़रूरत नहीं है। जो बच्चा जीरो से पाँच साल के उम्र का है उसके लिए। अब दोस्तों जो बच्चा पाँच साल से लेके बारह साल तक अगर उसकी उम्र है तो आपको उसकी टिकट लेनी पड़ेगी। जी हाँ दोस्तों, जिस बच्चे का उम्र पाँच साल से लेकर बारह साल तक है तो उसका हाफ टिकट लगता है, आपको उसकी हाफ टिकट लेनी पड़ेगी। लेकिन दोस्तों अगर आप उसकी हाफ टिकट लेते हैं तो उसमें आपको सीट नहीं दिया जाता है, उसको भी आपको अपने ही सीट पर ले जाना पड़ेगा। अगर आप चाहते हैं कि उसका भी सीट मिले तो आपको उसके लिए पूरा पैसा देना पड़ेगा, तभी उसका फुल सीट मिलेगा, नहीं तो दोस्तों आपको उसका हाफ टिकट लेना पड़ेगा। अब दोस्तों बात करते हैं कि जिन लोगों की उम्र 12 साल से ज़्यादा होती है, मतलब दोस्तों 12 साल से लेके 60 साल के उम्र तक जो लोग भी होते हैं उनको पूरा टिकट लेना पड़ता है, उनको कोई कंसेशन नहीं मिलता है, चाहे वो मेल हो या फिर फीमेल हो, आपको पूरा टिकट लेना पड़ेगा। अब दोस्तों बात करते हैं कि इसमें एक सीनियर सिटीजन कोटा होता है जिसमें आपको कुछ डिस्काउंट मिलता है। तो दोस्तों वो किन लोगों को मिलता है, तो मेल में दोस्तों अगर जिनका उम्र 60 साल से ज़्यादा है तो उनको रेलवे कुछ डिस्काउंट देता है, 40% उनको डिस्काउंट मिलता है। मतलब दोस्तों 40% उनको डिस्काउंट मिलता है जब भी वो टिकट को बुक करेंगे और अपना एज वहाँ पे डालेंगे तो उनका जो कंसेशन है वो वहाँ पे ऐड हो जाएगा और जो टिकट है उसमें से वो डिडक्ट करके जो पैसा लगेगा वो कंसेशन के साथ आपको देना पड़ेगा। मतलब जिनकी उम्र 60 साल से ज़्यादा है उनको 40% डिस्काउंट मिलता है। अब दोस्तों बात करते हैं कि फीमेल में जिनकी उम्र 58 से एबव, मतलब दोस्तों जिनकी अंठावन साल से उम्र ज़्यादा होती है फीमेल में, उनको डिस्काउंट मिलता है 40%, क्योंकि वो भी सीनियर सिटीजन में ही उनकी गिनती होती है। मेल के लिए 60 रखा गया है और फीमेल के लिए 58 रखा गया है। जिनकी उम्र 58 से ज़्यादा है उनको भी 40% डिस्काउंट मिलता है टिकट बुकिंग करने पर। अब दोस्तों बात करते हैं कि जो लोग विकलांग होते हैं हाथ से, पैर से या फिर आँख से, तो उनको कितना डिस्काउंट देता है रेलवे।
दोस्तों उनकी जो डिस्काउंट है वो 75% अप टू रखा गया है। मतलब दोस्तों उनके हिसाब से वो कितना परसेंट डिसेबल है उस हिसाब से उनको ज़्यादा से ज़्यादा 75% तक डिस्काउंट मिलता है। अगर वो ज़्यादा विकलांग है, उनकी जो डिसेबिलिटी परसेंटेज ज़्यादा है तो उनको 75% तक डिस्काउंट मिलता है, अगर उनके पास सर्टिफिकेट है तब। अगर उनके पास सर्टिफिकेट नहीं है तो आपको उनका पूरा टिकट लेना पड़ेगा और उनको कोई डिस्काउंट नहीं मिलेगा। तो दोस्तों जो लोग विकलांग हैं उनके पास एक सर्टिफिकेट होता है, बनवा के रखते हैं, वो अगर यूज़ करेंगे टिकट बुक करते टाइम तो उनको डिस्काउंट मिलेगा 75% तक। तो दोस्तों आशा करता हूं कि आपको समझ में आ गया होगा कि Railway Concession Kya Hai, कितना परसेंट छूट मिलता है और किन लोगों को छूट मिलता है। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिए और चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।